नमस्कार स्वागत है आप सभीका बी सीटी में दोस्तो एक बार फिर से एक नई जानकारी आप लोगों के बीच मिले कर आया हूँ वीडियो पर बने रहिएगा अगर आप भोजपुरी लोग गीतों से रिलेटेड कोई भी जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आ आये हैं तो अभी भी आप वीडियो से बाहर निकल सकते हैं क्योंकि इंटर्टेन्मेंट के लिए है नहीं अगर हमारे नए दोस्त हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और साथ साथ में बिल आइकन को भी दबाएं ताकि कोई भी अपडेट बीसीटी पे आए तो सबस चीजों पर फोकस करेंगे आज इस वीडियो में क्योंकि तमाम इस्टूडियो में बहुत से लोग एगरिमेंट करते हैं और बहुत धेर सारे हमारे नए पुराने भोजपुरी सिंगर नहीं समझ पाते हैं सोचते हैं कि एगरिमेंट करने से नुखसान होगा दोस्तों एग एगरिमेंट कर देने से मान लिया एक आईडियो वीडियो करने के लिए आपका 4-5,000 रुपया-6,000 रुपया एक गाने का लग गया ठीक एक गाना आप गाके गये कुछ दिन के लिए फिर आए एक गाना गाए ऐसे ऐसे करके अगर आपने साल भर में 20-25 गाने गाए तो वो इस्टार फिलम्स के इस स्टूडियो का पॉलिसी है अगर आप एक डेड़ लाग रुपे खर्च करके एक studio से agreement कर लेते हैं एक company से agreement कर लेते हैं तो आप permanently उस company के पास हो जाते हैं अब आप जो है अगर मान लिया महीने में चार आइडियो वीडियो निकाले तो यह डिस्टार इस्टूडियो का मतलब है कि एक महीने में चार आइडियो वीडियो देता है चार आईडियो वीडियो अगर मान लिया कम से कम बजट में अगर बढ़िया बना जाए तो 6,000 रुपे खर्च होने हो उस पे फिर दो महिने में 50,000 का तीन महिने में 75,000 का फिर जो है चार महिने में ही आपका 1,00,000 रुपे रिकवर कर लेता है फिर पांच महिने में आपका हो गया जो है 1,00,000 फिर छे महिने में आपका 1,00,000 रुपे का इन्वेस्ट करते हैं एक साल के लिए एगरिमेंट करने के लिए तो आप प्रॉफिट में रहते हैं नहीं तो वही जो है साल अगर आप ऐसे ही करें जैसे हसाब से सब्सक्राइब के पॉलसी में चार आइडियो वीडियो पर महीने तो आपका तीन लाग रुपे का बजट बैठता है और वह आपको महगा पड़ जाता है साथ-साथ में अगर agreement करते हैं company के साथ permanent रहकर जो है काम करते हैं तो company आपके उपर focus भी करती है क्योंकि एक साल के लिए आप उसके साथ agreement हो गया है आप permanently studio में रहोगे इस studio के हाव भाव के हिसाब से कैसे काम होता है क्या चीज़ होता है फिर ही time है recording नहीं है आप भी गाते हो है anytime जब studio में आनी होगा आपका पैसा भी कम लेगा लगेगा और साथ-साथ में वाइरल होने का या हिट होने का चांस ज्यादा हो जाता है जब आपके permanently content जो है किसी studio के माध्यम से आने लगते हैं मैंने सूचा कि इस जानकारी को आप लोगों के बीच में इसलिए share किया जाए क्योंकि ड लिए गए नंबर पर contact करिए और इस policy का lab उठाएं agreement करके permanent content अगर मार्केट में जाता है तो गारंटी है वाइरल होगा और एक साल का matter बहुत बड़ी बात हो जाता है एक साल में कहीं न कहीं कोई न कोई गाना किलिक कर जाएगा social media का जमाना है तो उम्यद करता हूं कि यह ज जानकारी एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार